Hello friends, in this video I will gonna to share with you that आप किस तरीके से अपने मैक के ऐप्स को uninstall कर सकते हैं विद इन अ सेकेंड। तो यहाँ पे दो से तीन ऑप्शंस होते हैं, दो से तीन तरीके होते हैं, हर एक तरीका मैं आपको बताऊंगा। पहला तरीका होता है शॉर्टकट तरीका, मैं बताता हूँ आपको। कमांड शिफ्ट और ए प्रेस कर देना है। कमांड शिफ्ट और ए जैसे ही प्रेस करेंगे आपके सामने आ, एक एप्लीकेशन इस तरीके से फोल्डर खुल के आ जाता है, ठीक है। आ, एक तरीका ये होता है करने का, और आ, अगर मैं दूसरा तरीका से बात करूँ तो अगर मैं इसको सेम कट कर देता हूँ तो यहाँ पे आप ऊपर देखेंगे गो, गो पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे एप्लीकेशन का एक ऑप्शन मिलता है। सेम अगर क्लिक करेंगे तो आप यहीं पे आते हैं। और तीसरा ऑप्शन होता है यहाँ पे आने का, यहाँ पे फाइंडर एक ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहीं पे एक एप्लीकेशन का ऑप्शन होता है, यहीं से भी आप यहाँ पे आ सकते हैं। तो ये तीन तरीका होता है। अब बात है कि इंस्टॉल कैसे करें तो वो हम जानते हैं। टेक एन एग्जाम्पल कि मुझे ये एक ऐप है, आ, चलो मैं कोई भी एक ऐप सेलेक्ट करता हूँ। फिलहाल के लिए मैं ये ऐप ले लेता हूँ, ये लास्ट वाला जूम ऐप या फिर ये जस्ट ज्वाइन। इस ऐप को मुझे uninstall करना है तो कैसे करूँगा? जस्ट मैं इस पर डबल क्लिक करूँगा, राइट क्लिक, और राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे मूव टू बिन का ऑप्शन आप देख रहे होंगे, तीसरा ऑप्शन। सिंपली इस पर आपको क्लिक करना है। आपसे पासवर्ड मांगे और कई केस में पासवर्ड नहीं भी मांगता है, तो मैं यहाँ पे पासवर्ड इनको दे दूंगा जो मेरे लैपटॉप का पासवर्ड है। आप देखेंगे वो ऐप अब uninstall हो चुका है। This are the very basic thing जो आपको फॉलो करनी है। बिगनर्स को कई बार पता नहीं चल पाता है, तो ये एक तरीका हो जाता है। अगर वीडियो से वैल्यू मिला तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करो। इसके अलावा आप ऐसी वीडियोस के लिए मेरे शॉर्ट वीडियोस भी फॉलो कर सकते हो, मुझे Instagram पे भी जाके फॉलो कर सकते हैं। मैं वहाँ पे hundred days hundred giveaway challenges run कर रहा हूँ। मीनवाइल टेक केयर, जय श्री राम।